देखना शुरू कर दिया है दाइंगल मैं हूँ आपके साथ 6 यवस्ति दोस्तों अगर आप राजिस्थान के किसी छोटे शहर में या गाउं में रहते हैं या फिर किसी बड़े शहर में भी रहते हैं लेकिन आप ये सोचते हैं कि आपको भी कोचिंग करनी चाहिए, कॉमपेटिशन एक्जाम की तयारी करनी चाहिए लेकिन आपके कदम सिर्फ इसलिए रुख जाते हैं क्योंकि परिवार की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है आप सोचते हैं कि कैसे वहन करेंगे, वो जादा खर्चा, वो बड़ा खर्चा जो कोचिंग इंस्टिट्यूट में होता है या फिर वहां रहने सहने का जो खर्चा होता है, तो अब घबरानी की बात नहीं है क्योंकि राजस्थान की घैलोत सरकार ने एक नया फैसला किया है, एक नई योजना लेकिया है और वो योजना है मुख्यमंत्री अनुप्रिति कोचिंग योजना इस योजना के तहट राजस्थान के मेधावी चात्र चात्राओं को मुफ्त कॉंपेटिशन इक्जाम की तयारी करवाई जाएगी और इसके साथ ही जो उनके रहने सहने का खर्चा होगा, वो भी मुख्यमंत्री घैलोत की सरकार ही उठाने वाली है क्या है पूरा मामला, क्या है पूरी योजना और कैसे आपको इसका फाइदा हो सकता है, देखिया हमारी इस रिपोर्ट में अशुक्यलूत सरकार की इस योजना में वे चात्र पात्र होंगे, जिनके परिवार की वार्षे काये 8 लाक रुपे प्रतिवर्ष से कम है किसी भी चात्र चात्रा को इस योजना का लाप केवल एक वर्ष की अबधी के लिए मिलेगा संग लोग सेवा आयोग की ओर से आयोजित, सिवल सेवा परिक्षा, राजस्थान लोग सेवा आयोग द्वारा, आयोजित, आरे एस और अधीनस्त सेवा संयुक्त प्रतियोगी परिक्षा, सब इंस्पेक्टर एवं 3600 ग्रेट पे या पे मेट्रिक्स लेवल 10 से उपर की अ विहारतियों को योजिना का लाब मिल सकेगा, इस आधार पर होगा इस योजिना में छात्रों का चैन, गहलू सरकर की इस योजिना में छात्रों का चैन 12 और 10 वी के नंबरों के आधार पर किया जाएगा, एसकी वर्ग के लिए योजिना का संचालन जन जाती, शेत्रिय विकास विभाग एवं SC, OBC, MBC और EWS वर्ग के लिए सामजिक नियाय और अधिकारिता विभाग और अलपसंख्यक वर्ग के लिए अलपसंख्यक मामलात विभाग द्वारा किया जाएगा, ये विभाग जिलावार लक्षर निर्धारित कर चात्रों की मेरिट के अनुरूप चैनिज संस्थानों के माध्यम से कोचिंग की विवस्ता सुनिश्चित करेंगे, चात्र चात्रों के चैन के समय ये प्रयास किया जाएगा कि अभ्ध्यार्थियों में कम से कम 50% आईसल सरकार की इस योजना के तहत युवाओं को अपने competition exam की तयारी करने और coaching करने साथ ही रहने और खाने के लिए हर साल 40,000 रुपे दिये जाएंगे इसी के साथ इसके लिए जो नोडल विभाग बनाया गया है वो है सामाजिक अधिकारिता एवं नयाए अब इस विभाग के तहत ही इस पूरी योजना को ध्यान में रखा जाएगा और इसकी monitoring की जाएगी साथ ही जो बड़े-बड़े coaching संस्थान है बड़े-बड़े प्रतिष्ठान है coaching के उन पर भी इसको implement करवाया जाएगा तो कह सकते हैं कि इस योजना के तहत राजिस्थान के युवाओं के लिए एक राहत भरी खबर आई है इस तरह की खबरों के लिए दाएंगल जरूर देखते रहिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए वीडियो पसंद आया तो शेयर करना ना भूले नमस्कार